इससे पहले कि वीडियो स्टार्ट करें दोस्तों, आप में से वो कैंडिडेट्स जो राउंड टू के बाद all India quota round two, state quota round one, state quota round two या फिर स्टेट कोटा की सारी काउंसलिंग, ऑल इंडिया कोटा की राउंड टू के बाद की सारी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, मुझसे ऑनलाइन कंसल्टेशन करना चाहते हैं, पेड कंसल्टेशन करना चाहते हैं, वो मुझसे ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप मुझे ईमेल कर सकते हैं। Consultation charges five thousand rupees only for whole counselling. ठीक है, तो 108 बच्चे अभी भी हैं। मैं 200 का कैप रखा हूं कि 200 मैक्सिमम, 200 से ऊपर मैं नहीं लूंगा। लास्ट ईयर भी मेरा 222 गया था, हैंडल करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई थी, तो 200 मैक्सिमम I can handle. ठीक है, तो अभी भी 108 मीन्स अभी भी 92 स्पेस वैकेंट है, तो अगर आप चाहते हैं तो आप आ सकते हैं। फ्रेंड्स, राउंड वन का रिजल्ट आ चुका है। एज पर एक्सपेक्टेशन जो कट ऑफ है वो लो गया है कंपेयर टू लास्ट ईयर। जैसा कि मैंने कट ऑफ का जब वीडियो बनाया था तब मैंने वो 242 सीट्स इंक्लूड नहीं की थी जो इन्होंने चॉइस फिलिंग के दौरान एक्स्ट्रा सीटें डाली हुई थी, जिसकी वजह से कट ऑफ और भी लो गया। अच्छा हुआ कम से कम जो लो स्कोरिंग कैंडिडेट्स हैं उनको सीटें मिली। अब आपकी स्ट्रेटजी क्या होगी, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात यही है। फ्री एग्जिट करें, रिपोर्ट करें, रिपोर्ट से अपग्रेड करें, क्या करें, ये हम इस वीडियो में बात करेंगे। शुरू से लेकर लास्ट तक देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। और साथ ही साथ ये भी बात करेंगे कि एम्स का क्या हाल है, ऑल इंडिया कोटा का क्या हाल है, राउंड टू में क्या हाल हो सकता है, ये पूरा डिटेल में हम लास्ट तक बात करेंगे। ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। मेरे टेलीग्राम चैनल में लगभग 108 बच्चे हैं, जिनमें से बहुत सारे बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। कुछ बच्चे अभी भी क्यू में हैं, नहीं हुआ। कुछ बच्चे हो सकता है स्टे तक जाए, लेकिन जो अच्छे सिलेक्शन हुए हैं उसका मैंने आपको टेलीग्राम में भी जो बच्चे मेरे से जुड़े हुए हैं उनको मैंने शेयर किया है। अब मैं वो बार बार यहाँ पे आपको बताने जा नहीं जा रहा हूँ उसके बारे में, लेकिन mostly M M C, B B S R, B H U, AIIMS Gorakhpur, इस तरह के कुछ इंस्टीट्यूट है जहाँ पे सिलेक्शन हुआ है, जो टॉप इंस्टीट्यूट है सिलेक्शन के। तो ये तो रही बात राउंड वन की। राउंड वन में क्या हुआ है ये हम बात करते हैं। राउंड वन में जो 242 सीट्स ऐड हुई हैं उसकी वजह से हर कैटेगरी का कट ऑफ ड्रॉप हुआ है, जो हमारा एक्सपेक्टेशन था उससे भी कहीं कम। जो जनरल का कट ऑफ गया वो 608 मार्क्स तक लगभग गया, 17,000 समथिंग रैंक तक गया हुआ है। ईडब्ल्यूएस का काफी फायदा हुआ है, 18,000 19,000 तक पहुंचा है। ओबीसी का लगभग 18,000 तक। इसी तरह से एससी कैंडिडेट्स का लगभग 19,000 तक और एसटी कैंडिडेट्स का लगभग वन लाख ट्वेंटी टू थाउजेंड तक। मीन्स एसटी का जैसे मैंने कहा था कि 490 से 495 के बीच में ही रहने वाला है राउंड वन में, लगभग उतना ही रहा है। एसटी का काफी गया 455 टू 460 के करीब आ, बीच में ही रहा है। तो अब यहाँ पर बहुत सारे ऐसे बच्चे जिनका यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है, बहुत सारे बच्चे हैं जो साउथ में जिनका सिलेक्शन हो चुका है ऑलरेडी। अब उनको ये डिसाइड करना है कि उनको साउथ में रिपोर्ट करने जाना है नहीं जाना है। अगर आपको लगता है कि आपकी स्टेट में आने वाले टाइम में आपको सीटें नहीं मिलेंगी तो आप रिपोर्ट करके अपग्रेड चूज कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपको स्टेट में जाना है या आपके मनपसंद का इंस्टीट्यूट आपको नहीं मिला है, आप फ्री एग्जिट कर दीजिए। अगर आपको एम्स लेना है और कोई एम्स आपको मिला हुआ है और अच्छा एम्स मिला हुआ है तो बेटर है कि उसको आप ज्वाइन करें, अपग्रेड करें। ये ज़्यादा बेस्ट चॉइस होती है, क्योंकि राउंड टू का पता नहीं कि किसका मूड क्या हो जाए और राउंड टू में आपने वो सीट छोड़ी, हो सकता है आपसे ऊपर वाला रैंक वो रैंक वाला बच्चा वो सीट ले जाए। तो ये सारी चीज़ें परमुटेशन कॉम्बिनेशन आपको रखना पड़ेगा। मतलब एक एडवाइस मैं दे रहा हूँ जिससे आपको डिसीजन मेकिंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम नहीं होगी। <clears throat> अब एम्स का भी जैसा मैंने कहा था आपसे कि एम्स का कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाने वाला है। इवन एम्स मदुरई को बच्चों ने नहीं छोड़ा, 650 मार्क्स बताइए एम्स मदुरई का कट ऑफ। एम्स का भी कट ऑफ आप देखिए, जनरल हुआ, ओबीसी हुआ, एससी हुआ, एसटी हुआ, काफी हाई गया है। क्यों? एम्स मदुरई में बहुत सारी सीटें छूटेंगी, राउंड टू के लिए काफी सीटें आएंगी। इवन सभी एम्स से कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ सीटें आएंगी, लेकिन एम्स मदुरई को बच्चों ने जानबूझ के फिलअप कर दिया है। मुझे पता है कि मैक्सिमम बच्चे एम्स मदुरई को छोड़ेंगे। हाँ, हालांकि कंपेयर टू लास्ट ईयर जिस तरह से राउंड वन से राउंड टू में एम्स की काफी सीटें आती थी हर इंस्टीट्यूट से, इस बार कम आएंगी। खासकर जो टॉप इंस्टीट्यूट है, अगर आपको एम्स गोरखपुर मिला है या फिर एम्स बिलासपुर मिला है या फिर एम्स पटना मिला है, तो मैक्सिमम बच्चे क्या करते हैं, इसको जिनको एम्स ही टारगेट है वो यहाँ पे ज्वाइन करके अपग्रेड चूज करते हैं। ठीक है, तो इस बार एम्स में कुछ एक एम्स को छेड़ के ज्यादा सीटें नहीं आएंगी जहां तक मुझे लगता है। ठीक है, जो आपके नए एम्स है इसमें काफी सीटें आ सकती हैं, मदुरई में काफी सीटें छोड़ छोड़ी जा सकती हैं। और फ्री एग्जिट वही बच्चे करें जिनको उम्मीद है कि हाँ उनको राउंड टू में सीटें मिलेंगी। राउंड टू में वैसे भी सीटें आपको मिलेंगी, जिस स्कोर पे आपका सिलेक्शन हुआ है उससे बेटर सीटें आपको मिलेंगी। बशर्ते ये कि अगर आप डाउटफुल हैं तो आप आप ज्वाइन करके अपग्रेड कर सकते हैं, अगर डाउटफुल हैं तो। रही बात राउंड टू में क्या हो सकता है, देखिए राउंड टू में अब अगर जनरल का देखा जाए तो वो लगभग उन्नीस बीस हजार या बीस हजार के करीब जा सकता है, जहां तक आता है, डिपेंड करता है कि तब तक स्टेट काउंसलिंग का क्या प्रोसीजर रहता है। राउंड टू में लगभग इतना अगर आप देखेंगे तो यहां तक आपका जा सकता है।
तो ये क्योंकि राउंड टू बहुत ज़्यादा क्रूशियल होने वाला है इस बार, चाहे स्टेट कोटा का हो या ऑल इंडिया कोटा का हो, तो राउंड टू में आपको प्रॉपर डिसीजन लेना पड़ेगा कि राउंड टू में आपको सीटें लेनी है, ज्वाइन करनी है या नहीं ज्वाइन करनी है। अगर आप ज्वाइन कर लेते हैं तो फिर स्टेट कोटा से भी आप बाहर, और स्टेट कोटा में राउंड टू अगर आप ज्वाइन कर देते तो ऑल इंडिया कोटा से बाहर और स्टेट कोटा से भी बाहर। तो कहने का मतलब कि round two is going to be very important, very crucial for all of you. So before making any decision आपको सारे परमुटेशन कॉम्बिनेशन बैठा के ही डिसीजन लेना है कि भैया राउंड टू के बाद आपका फिर खत्म, खेल खत्म, चाहे स्टेट कोटा हो या ऑल इंडिया कोटा हो। तो ये सारा डिसीजन लेना पड़ेगा और आने वाले टाइम में ये कट ऑफ लो होंगे, बट ऑब्वियस इसमें कोई डाउट की बात नहीं है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि डिसीजन आपको यहाँ पे लेना पड़ेगा। डीयू कोटा के बहुत सारे बच्चे हैं जिस जिनका कुछ बच्चे वीएमसी, यूसीएमएस, एलएचएमसी में कुछ गर्ल्स का हुआ है, जो मेरे पर्सनल कंसल्टेशन में बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो यूसीएमएस को मिस कर रहे हैं, मतलब कुछ नंबर से मिस कर रहे हैं। बीच में डीयू कोटा के कितने बच्चे हैं ये नहीं पता। अब उनको बीएसए और एनडीएमसी में से चूज करना है। बीएसए उनको मिल सकता है, एनडीएमसी भी मिल सकता है। हालांकि round one state quota means IP quota में भी शायद उनका चांसेस ना हो कि उनका सिलेक्शन हो, क्योंकि मैक्सिमम बच्चे जो यहाँ पर फिलअप करते हैं वही जाके मतलब फर्जी चॉइस फिलिंग करते हैं। इवन एम्स न्यू एम्स मदुरई को 650 वाले ने ले लिया है, तो अब वो लेगा नहीं, वो छोड़ ही देगा। लेकिन बस ये है कि भाई चलो चॉइस फिलिंग करते हैं, आंख बंद करके चॉइस फिलिंग करते हैं बच्चे यहाँ पे 650, 660, 670, 680 वाले सब आंख बंद करके ही कर देते हैं। लास्ट ईयर तो एक बच्चे ने 680 पे आ, बहुत ही घटिया कॉलेज ले लिया था और उसके बाद फिर मेरे कंसल्टेशन में आया, फिर उसने कहा कि सर हम तो एम्स भुवनेश्वर चाहते थे, लेकिन because of wrong choice filling हमें ये इंस्टीट्यूट मिल गया जो कि एकदम नया इंस्टीट्यूट है। तो ऐसे ही बच्चे होते हैं जो गलतियां करते हैं। तो चॉइस फिलिंग से पहले सावधानी जरूर रखिएगा और राउंड वन में जो इंस्टीट्यूट मिला है उसके बारे में क्या डिसीजन लेना है, फ्री एग्जिट करना है, ज्वाइन करना है, सीट फिक्स करनी है, ज्वाइन करके अपग्रेड करना है, ये डिसीजन आपको करना है बेस्ड ऑन फैक्ट कि अगर आप यहाँ पे सीटें छोड़ते हैं, अच्छी सीटें छोड़ते हैं, तो इसकी गारंटी नहीं है कि नेक्स्ट राउंड में वो सीटें आपको फिर से मिल जाएंगी। मिल भी सकती हैं, नहीं भी मिल सकती हैं। अगर आपके ऊपर वाले ने सोच लिया कि नहीं मुझे ये वाली सीट लेनी थी जो आपने ली है और वो खाली रही उसने वो ले लिया, तो आपकी वो सीट गई। या बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिन्होंने गलत चॉइस फिलिंग की होगी राउंड वन में और राउंड टू में अपनी चॉइस फिलिंग सुधारेंगे, आपसे अच्छी रैंक वाले सुधारेंगे, तो आपकी सीट गई अगर आपने फ्री एग्जिट किया तो। तो ध्यान से देखिएगा। और कुछ बच्चे जो कंसल्टेशन अभी भी लेना चाहते हैं राउंड टू के बाद स्टेट कोटा या ऑल इंडिया कोटा, वो मेरे टेलीग्राम में आके ज्वाइन कर सकते हैं और मुझे पर्सनल ईमेल दे सकते हैं मेरे ईमेल आईडी पे।